गड़ में प्रधान मंत्री नरीन मूदी की पहली चुनावी जनसभा और हर्याणा में पहली रैली करके अपने तमाम प्रत्याशियों के लिए वोट की अपील प्रधान मंत्री करते हुए सी राजा बल्राम सी, राजा नाहर सी, ऐसे ऐसे अनेक महापुर्शों की इस भूमी को मैं नमन करता हूँ, बंदन करता हूँ यहां बिराजित, पत्वारी माता को भी, मैं सर जुका करके प्रणाम करता हूँ और यहां से वो जगह बहुत दूर नहीं है, जहां पर आपासकार के दर्म्यान, इमर्जन्सी के दर्वान, भारत के पुर्वपधान मंत्री मुरार्जी भाई देशाई को गिरपतार करके वहां उन्निस महिने बंद रखा गया था भायों बहनों, जब मैं आपके बीच आता हूँ, जब हर्याना आता हूँ, तो मुझे हमेशा लगता है, कि मेरे अपने घर में आया हूँ हर्याना ने मुझे बहुत सिखाया है, और इसलिए, जब भी मैं इहां आता हूँ, तो एक अलग भावना, मेरे भीतर उमर ने लग जाती है, यहां का विकास, यहां के लोगों के जीवन में बढ़ लाओ, यह हमेशा हमेशा मेरी प्रात्विकता रही है, बाई और बहनों, मुझे आज है, कि पाँच वर्ष पहले, जब मैं हर्याना में भाजपा सरकार बनाने की बात करता था, तो हमारे सामने, जो विरोधी दल खड़े थे, उनके नेता थे, वो मेरे मुह में उंगली डाल डाल करके पूछ रहे थे, पिछले चुनाओ मैं, कि मोदी जी बताओ, तुम बोर्टों मांग रहे हैं हो, लेकिन तुम्हारा कैप्टन कौन है, ये मुझे पूछते से, और तम मेरा जबाब होता था, कि हर्याना के जन्ता के आशिरवाद मिले, तो हर्याना को, एक मजबूत सक्षाम कैप्टन भी मिलेगा, और अकेला कैप्टन नहें, मजबूत टीम भी मिलेगी, आज, पांच साल बाद, कैप्टन भी, पूरी बुलंदी के साथ, आपके सामने हैं, और मजबूत टीम भी आपने देखी हैं, यही टीम है, जिसने विकास के मामले में, हर्याना को अग्रणी रखा है, अवल रखा है, सैयोग देखिए, जो तम मुझसे कैप्टन को लेकर सवाल करते थे, वो आज, अपनी बिखरी टीम को ही, समेटने के लिए, एडी चोटी का जोर लगा रहे हैं, वो खुद को जितना समेटने की कोशिश कर रहे हैं, उतना ही, वो रोज बिखरते चले जा रहे हैं, आम मुझे पताईए, अपने अपने स्वार्थ की वज़े से, अपने अपने अहंकार के कारण, अपने अपने कुन्वे की हिफाजत के लिए, और इसी वज़े से बिखरते हुए लोग, क्या हर्याना के विकास के बारे में सोच पाएंगे, हर्याना का बड़ा कर पाएंगे, हर्याना का विकास कर पाएंगे, कोई संपाव नहाएं इसे, स्वार्थ और ब्रस्टाचार की राजनिती, ये हर्याना की जनतां का संसकार नहीं है, ये धर्ती तो भारत मा की जाएब बोलते हुए, हाथ में तिरंगा के लिए जीने मरने का पन ले करके चले हुए, सीमा पर दुश्मनों के होगोश उड़ा देने वाले, ये वीरों की धर्ती है, बलिदानियों की धर्ती है, त्याग और सबस्चियों की धर्ती है, और ये धर्ती, खेड की दुनिया में चाँ जाने वाले, हमारे वीर बेटे बेटियों की धर्ती है, यह इस धर्ती का यहां के लोगों का सहयोग और समर्दर है जिनोंने मनोहरलाल जी और उनकी टीम को ताकत दी है आपका यही आशिरवात हमें लोग सभा के चुदाओं के दौरान भी मिला है विशेस्तोर पर हमारे युवास साथियों ने किसान और स्रविक साथियों ने हमारी बहनों ने नई उमिदों और नई सपनों के लिए कमल के निशान पर बटन दबाया साथियों तब मैंने कहा था कि हर्याना ने जो मेरे परवरिश की है हर्याना ने जो समस्कार मुझ में गड़े है उनका मान और समान मैं सरवोच्च रखूंगा ये मैंने आपको वादा किया नई सरकार बने अभी बहुत समय नहीं बिता है लेकिन आपके सामने रखा हर संकल्प मैं तेजी से पूरा करने का प्रयास कर रहा हूँ आपने मुझे पाँच साल का वक्त दिया है अभी पाँच महिने भी नहीं हुए है और मैं एक के बाद एक कदम उठाता चला जा रहा हूँ भाई और भेनों आज आप देख रहे हैं कि कैसे पुरी दुनिया दुनिया के बड़े बड़े नेता भारत के साथ खड़े होने के लिए बारत के साथ आने के लिए आज दुनिया भर में हर कोई नजर आता है आतू नजर आता है आपने जो जनादेश दिया है उससे दुनिया में ये संदेश है और ये संदेश साब साब दिया है कि अब बारत का समाज बंटा हुआ नहीं है बलकि एक जुट होकर विकांस और विश्वास की नीती के साथ खड़ा है, आगे बढ़ रहा है तेज़ कटी से आगे बढ़ रहा है साथ यो आपके इसी विश्वास और उसके साथ जो उर्जा मिली है उस उर्जा का ही परणाम है कि भारत आज वो फैंसले ले रहा है जिसकी पहले कोई कलपना भी नहीं कर सकता था मैं किस फैसले की बात कर रहा हूँ आपको पता है कौनसे वाले फैसले की मैं बात कर रहा हूँ कौनसा देखे ये जनता की आवाद देखे और जनता तो इश्वर का रूप होती है जब इश्वर का रूप बोल दाता है ये फैसला है आर्टिकल तिन सो सब्तर का साथियो ये हर्योणा की पूरे देख की भावना थी कि जम्भू कश्मीर के अलगाव और हिंसा से निकाल कर सद्धाव और ससक्ति करण की तरफ ले जाया जाए आज जम्भू कश्मीर और लदाक विकास और विश्वास के एक नए रास्ते पर चल पड़ा है और इसका स्रेख इसका स्रेख किसको जाता है इसका स्रेख किसको जाता है किसको जाता है किसको जाता है किसको जाता है मोडी को नहीं जाता है ये वलब गर के लोग फेल हो गए इसका से आप 130 करोर देश्वासियों को जाता है हिंदुस्तान के मतदाताओं को जाता है कि आपने कमल पे बटन दबाया और मुझे ये ताकत मिली है आपके सपने पूरे करने की आज पुरा देश ये भी देख रहा है कि जिनके हीतों पर इस फैंसले से चोट हुई है वो सदमे में है तिल मिलाए हुए है ये लोग इस फैसले पर सबार उठा रहे हैं बिदेशों में जाकर इसे इतना ही लगाव है इतना ही मो है तो मैं जरा उनको आज आवान करता हूँ चैलेंज करता हूँ अगर इतना ही 370 आपको प्यारा लगता है हिम्मत के साथ हरियाना के लोगों के बीच में जाओ और बताओ कि अगर आप चुनाव जीत करके आएंगे तो 370 वापिस लाएंगे 35 एब वापिस लाएंगे मोदी ने जो किया है उसको उष्टा कर देंगे लोग सब आगे चुनाव आएं कब तक मैनिफेस्टों में लिखो कि हम अगर आएं तो 370 वापिस लाएंगे यह है किसे में ताकत यह करने की तो यह गड़ियाली आशु बहा रहें कि नहीं बहा रहें यह जुठी बाते बोल रहें कि नहीं बोल रहें उनको भी पता है आर्टिकल 370 के जनता जनार्दन का इतना प्यार इतना उमंग उत्ता मिला है कि मोभी आर्टिकल 370 और 35A का नेने कर पाया है आर्टिकल 370 के समर्शकों को मैं कहना चाहता हूँ कि वह हर्याना के गाउं गाउं में जाकर इसके फाइदे जरों लोगों को समझाए और मैं उनसे कहना चाहता हूँ जिन माता उने अपने वीर खोए है किश्मीर की धर्ति पर घर में जवान पत्ती छोटे छोटे बच्टे उनसे बिदाई ले करके जो मेरा वीर जवान हर्याना का नव्यवान जम्मु किश्मीर की रक्षा कर रहा था वहां के निर्दोष नाग्रिकों की रक्षा कर रहा था जिसको आतंकियों ने गोलियों से भुन दिया और जो सरीर तिरंगे में लिपेट करके वापिस लोता था उन माताओं को पूछो कि तुम्हारा 373 के प्यार्क ने कितने माताओं के बेटों को रौन दाला है कितनी बेहनों को विद्वा कर दिया है भावियों बेहनों जिनोंने जम्मु किश्मीर में शांती के लिए अपनों को खोया है उनको कॉंग्रेस के नेता बताएं कि आर्टिकल 370 से उनको इतना मोग क्यो है कॉंग्रेस के नेताओं को हर्याना की बेटियों को यहां के दलितों को भी जराज जाकर के बताना चाहिए कि जम्मु किश्मीर में 370 में वहां कैसे इन बर्गों का हीट किया है मैं जरा यहां के नेताओं को पूछना चाहता हूँ आज वोट लेने के लिए बालमी की जैन्ती के नाम पर बालमी की के नाम पर भांती भांती के जुट पहला रहे है अरे आज आजिके 70 साल हो गए बनारत जहां से मैं लोग सभाका सदस्य जन्ता ने मुझे चून करके भेजा है बनारत की जन्ता ने मुझे भरपूर प्यार दिया है संतरविदास की भूमी है इतने इतने उत्ते पुदे से प्रदान मंत्री बनके गए हर दल से नेता चून करके आए क्या कारण था इतने बड़े महापुरू संतरविदास उनकी स्थान का भव में दिनबान क्यों नहीं किया ये मोदी आया है आज बनारस में संतरविदास का एक जिहां सिक्समारक बन रहा है फिर प्खेतर बन रहा है और ये मेरा सवभाग यह है कि वहाँ के समाज के नेताओं ने मुझे उसके भूमी पुजन करने का सवभाग यह दिया था मैं जरा ये लोगों की आँख में दूल जौकने वाले नेताओं से पूछना चाहता हूँ बलीतों को गुम रहा करने वालों को पूछना चाहता हूँ बालमी की समाज को उक्षाने के लिए जूट का सहाना लेने वालों से में पूछना चाहता हूँ कि जम्मू कश्मीर की धर्ती पर मेरे जो वालमी की भाई बहन रहते से अगर उनका बेटा ग्रेजियेट हो जाए, डबल ग्रेजियेट हो जाए इंजीनियर हो जाए लेकिन वालमी की परिवार के बेटों को जम्मू कश्मीर सरकार में उसके हक की नोकरी भी नहीं दी जाती थी और कारण क्या था कारण तिन सो सक्तर था पैटीस ए था और उसके कारण जम्मु केश्वीर की धर्ती पर बालमी की समाज की चार चार पीडी कितनी ही पड़ाई क्यों नकी हो जाडू लगाना, कोईलेट ताप करना इसके सिवाए वहाँ की सरकार ने कोई की भी काम देने के लिए उन्हे योग नहीं माना हर बार तिन सो सक्तर का बहाना बताया और यह पाप दिलने में बैटी हुई सरकारों ने उस सरकारों का जन्दा लेकर के चलने वाले हरियाना के उन्हेताओं ने पाप किया था भाईयो बहनों यह मोदी है जिसने आर्टिकल 370 को हता करके चार चार पीड़ी से मेरे उन वालमी की भाईयो बहनों पर जिल्म होते थे एक ठटके से चार पीड़ी के न्याय को मैंने खत्म कर दिया है साथियों कॉंग्रेस और उसके जैसे दल यह नहीं कर सकते क्योंकि यह जो मगर के आशू गड़ियाली आशू बहा रहे हैं वो सिर्फ सतई है यह वोटमेंक की राजनिती को जिन्दा रखने का उनका विफल प्रयास है सिर्फ विरोग के लिए विरोग इनकी आदत मन चुकी है यही उनकी परंपरा है इसी यही उनकी आदत है यही उनके तरीके है आप याद कीजिए रफाइल लराक विमान को लेकर इन्होंने लोग सभा के चुनाव के दोरान कैसी होई तबा बचाई थी चाती पीट रहे थे चाती इन लोगों ने पूरा जोर लगा दिया था कि रफाइल विमान से समझोता रद हो जाए भारत में नया लड़ाक विमान ना आने पाए लेकिन आज मुझे खुसी है कि इन लोगों की तमाम कोशिशों के बावजुद बारत को पहला लड़ाक विमान सोपा जा चुका है भाई योगा भाई और बहनों ये कितना भी विरोद करें कितनी ही साजी से करें राष्ट्रिय सुरक्षा के लिए सेना के ससक्ति करण के लिए भारती ये जनता पार्टी प्रतिबद है और हम उसे लगातार गती भी दे रहे हैं मुझे कोई हक नहीं है कि हर्याना का मेरा भीर जबान हर्याना की वीर माताओं का बेटा हिन्नस्तान की वीर माताओं का बेटा जो देश की रक्षा के लिए लड रहा है वो बारूद और हथ्यार के बिना बिश्मनों के सिकार हो जाए ये मोदी को मंजूर नहीं है दोस्तों हमारे अपने तेजस लागों इमिमान को इन लोगों ने दिम्बे में बंद करने की तैयारी कर ली थी पता नहीं किसका दबाव था हमारी सरकार ने सारी रुकावटों को दूर करके तेजस की उड़ान को नए पंक लगाए आज तेजस भारतिय बायुशना की शान बन रहा है साथियों आधुनिक बिमानों और हेलिकॉप्टर से लेकर नए मिसाइल डिपैंस सिस्टिम तक समंदर में नई ताकतों से लेकर अंत्रिक्ष में नई मिसाइलों तक बुले पुरूप जैकेट से लेकर गोलियां और गोला बारुत तर हम हर स्थर पर काम कर रहे है अपनी सेनाओं के साथ ही अपने वीर बेटे बेटियों को हम मजबूत कर रहे हैं देश के जिन वीर सपुताओं के हाथ पहले किस सरकारों ने उनके जो हाथ बांद रखे थे उन्हें भाजपा सरकार ने खुली फूट दे दी है आपके तो हर गाउं में जबान है वो बताते होंगे मोदी ने कह दिया है आपको सर्जिकल स्ट्राइक याद है ना याद है ना अरे बारा सोट का याद कीजिए कैसे आतंचियों को घर में गुष करके मारा याद है ना भाई और भनो कॉंग्रेस और उसके जैसे दलो की कर्णी कैसी रही है इसका जीता चाच्चत सबुत रहा है बन रैंक बन पेंशन ये लोग आप से जुठ बोलते रहे लेकिन बन रैंक बन पेंशन लागू नहीं किया आज नहीं सिर्फ सच्चाई है बलकि हर्याना के भी करीब करीब दो लाग पुर्व फोजियों को इसका लाब मिल चुका है अब तक उन्हें अकेले हर्याना में नव सो करोर रुपे से जादा का एरियर उनके यहां जमा हो चुका है भाई और बेनों देश में हो रहे हर सुधार के सामने हर परिवर्तन के सामने कॉंग्रेस और उसके जैसे दल दिवार बन करके खड़े हो जाते हैं आपने देखा है कि कैसे तीन तलाब के खिलाब कानून को इन लोगों ने हर बार रोका कानून को आपने लोगों को जादा है